हाँ तो क्लास इलेवेंथ के लिए आज ये हमारा पहला वीडियो है तो इसमें हम वॉल्यूम फ़र्स्ट में चैप्टर वन शुरुआत करने जा रहे हैं, जिसका नाम है some basic concept of chemistry. तो सबसे पहले हम जाने कि chemistry होती क्या है, chemistry को डिफाइन कैसे करेंगे। तो जैसा कि हम जानते हैं chemistry जो है साइंस की ब्रांच होती है, तो वो हमने लिखा chemistry is the branch of science which deals with composition, structure and properties of matter. तो इसका हम एक एक वर्ड समझेंगे, composition, structure and properties of matter. तो सबसे पहले समझेंगे कंपोजिशन क्या होता है। कंपोजिशन का मतलब है कि जो भी मैटर है हमारा वो किन किन पार्टिकल से मिलकर बना है। फॉर एग्जांपल, जैसे हम जानते हैं कि फार्मूला वाटर का एच टू ओ होता है, तो एच वाटर में कौन कौन से पार्टिकल हैं, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, ये कंपोजिशन हो गया। उसके बाद स्ट्रक्चर पे जो भी मैटर जितने प्रकार के पार्टिकल से मिलके बना है वो किस प्रकार से जुड़ा हुआ है वो भी इसमें पता लगाते हैं। जब पार्टिकल पता चल गया, ये पता लगेगा कि किस तरह से जुड़ा हुआ है, उसके बाद ये पता लगाएँगे कि जब पार्टिकल आपस में जुड़ गए तो उसकी प्रॉपर्टी क्या है। जैसे वाटर है वो कैसा लिक्विड है, उसका बॉइलिंग पॉइंट क्या है, मेल्टिंग पॉइंट क्या है, ये सारी प्रॉपर्टी हम इसके अंदर पता लगाते हैं। तो chemistry क्या है? Chemistry is the branch of science which deals with composition, structure and properties, यानी कि कौन कौन से पार्टिकल से मिलकर बना है, वो पार्टिकल किस प्रकार से अरेंज है, और अरेंज होने के बाद उस वो उस मैटर की प्रॉपर्टी क्या है। तो जो भी मैटर के मैटर होता है उसके बेसिक कंस्टिट्यूएंट chemistry के अकॉर्डिंग दो होते हैं, एटम्स और मॉलिक्यूल्स। अभी इसको हम समझेंगे आगे कि एटम्स और मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं। उसको समझने के लिए पहले हम ये जान लें कि chemistry का इम्पोर्टेंस हमारी डेली लाइफ में क्या है। तो chemistry का हमारे डेली लाइफ में बहुत इम्पोर्टेंस है, जैसे कि जो भी हम कपड़े पहन रहे हैं, खाने में, दवाइयों में, सभी जगह यूज़ है। तो उसके लिए हमने लिखा ये chemistry plays a central role in the science and also in daily life. Chemistry का जो रोल है वो सेंट्रल रोल है पूरी साइंस में, चाहे फिजिक्स हो चाहे जूलॉजी, बायोलॉजी, सभी में सेंट्रल रोल है। Chemistry का ये सारे नोट्स हैं, ये आपको लिखने हैं। Chemistry plays an important role in health. Health में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अदर मटेरियल मटेरियल जैसे कि हमारे इम्प्रूव हेल्थ इम्प्रूव करता है, उसके लिए कुछ मेडिसिन हैं, सिस्प्लेटिन एंड टैक्सॉल, ये लाइफ सेविंग ड्रग्स हैं। ड्रग्स और मेडिसिन एक ही चीज़ है। तो ये हमारे कुछ इंपॉर्टेंस हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब ये दो मेडिसिन जो सिस्प्लेटिन एंड टैक्सॉल, उसके और भी रोल chemistry का इंपॉर्टेंस जैसे टेक्सटाइल इंडस्ट्री में कपड़े बनाने में। तो chemistry का जो रोल है वो हमारे डेली लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट है।
उसके बाद जो हमने यहाँ बताया कि ये प्रॉपर्टीज़ ऑफ़ मैटर को डिफाइन करता है तो अब हम ये जानेंगे कि मैटर क्या होता है। तो जैसा कि मैटर अपने छोटी क्लास में पढ़ भी चुके हैं कि मैटर क्या होता है, कि मैटर वो होता है इसके पास मास हो और वॉल्यूम हो। तो anything which occupies space and having mass is called matter. तो मैटर का क्लासिफिकेशन दो टाइप से होता है, फ़िज़िकल क्लासिफिकेशन और केमिकल क्लासिफिकेशन। तो अभी हमने ये केवल केमिकल क्लासिफिकेशन लिखा है। फ़िज़िकल क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग मैटर तीन टाइप का होता है, सॉलिड, लिक्विड और गैस। जबकि फ़िज़िकल सॉरी फ़िज़िकल क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग तीन टाइप का होता है, सॉलिड, लिक्विड, गैस। ये हमारा केमिकल क्लासिफिकेशन ऑफ़ मैटर है। केमिकल क्लासिफिकेशन ऑफ़ मैटर के अकॉर्डिंग मैटर टू टाइप का है, मिक्सचर और प्योर सब्सटेंसेस। मिक्सचर जैसे क्या है, जो जिनका, जिनमें दो का कंपोजिशन हो और एक रेशियो में हो, जैसे शुगर है, वाटर और चीनी। मिक्सचर है, दो चीज़ें, दो दो सेपरेट चीज़ें वो आपस में मिक्स हो जाएँ, वो मिक्सचर है। या ना में हो मिक्स, वो भी मिक्सचर है। अब मिक्सचर भी टू टाइप्स का होता है, होमोजीनियस और हेट्रोजीनियस। यानी कि मिक्सचर क्या है, इसमें दो या दो से ज़्यादा थिंग्स हो, दो मैटर हो, वो मिक्सचर होता है। प्योर सब्सटेंसेस को फिर दूसरा है प्योर सब्सटेंसेस, और प्योर सब्सटेंसेस को दो टाइप में क्लासीफाई किया गया है, एलिमेंट्स और कंपाउंड। सबसे पहले जाने मिक्सचर क्या होता है, जिसमें दो टाइप के मैटर प्रेजेंट होते हैं वो मिक्सचर होता है। अब उसमें होमोजीनियस है और हेट्रोजीनियस। होमोजीनियस का क्या होता है और हेट्रोजीनियस क्या होता है? होमोजीनियस मिक्सचर वो होता है जिसमें दो या दो से ज़्यादा पार्टिकल प्रेजेंट तो हो, मैटर प्रेजेंट तो हो, लेकिन उसको हम फ़िज़िकल मेथड से सेपरेट ना कर सकें, उनको नेक्ड आई से देख ना सकें। जैसे वाटर और शुगर, वाटर और सॉल्ट, इनको मिक्स करते हैं तो जो सॉल्ट या शुगर है वो इसमें डिजॉल्व हो जाती है। हेट्रोजीनियस में क्या है, शुगर एंड सॉल्ट, इसमें दोनों के पार्टिकल्स हमें नेक्ड आई से देख सकें या फिर उनको हम फ़िज़िकल मेथड से छान कर फिल्ट्रेशन से सेपरेट कर सकें, तो वो हेट्रोजीनियस मिक्सचर के अकॉर्डिंग अंतर्गत आता है। प्योर सब्सटेंस क्या होता है? प्योर सब्सटेंस जो केवल एक ही टाइप के पार्टिकल से मिलकर बना होता है, एक ही टाइप के पार्टिकल। अब यहाँ पर एक ही टाइप के पार्टिकल का मतलब है वो दो हो सकता है, या तो एटम होगा या तो मॉलिक्यूल होगा। कोई भी सब्सटेंस है जो एक ही टाइप के पार्टिकल से मिलकर बना होता है, पार्टिकल्स का मतलब है एटम्स या फिर मॉलिक्यूल्स। फॉर एग्जांपल हमने कॉपर लिया, कॉपर जो है ये एक ही टाइप के एलिमेंट एटम से मिलकर बना हुआ है। ये दूसरा लिखा हमने यहाँ पर सिल्वर, ये भी सेम एक ही टाइप के एटम से मिलकर बना हुआ है। फिर लिखा वाटर, ये एक ही टाइप के मॉलिक्यूल से मिलकर बना हुआ है। तो प्योर सब्सटेंस क्या होते हैं, जो एक ही टाइप के एटम्स या फिर एक ही टाइप के मॉलिक्यूल से मिलकर बना होता है। यानी कि इसको हम एक भाषा में कह सकते हैं कि एक ही टाइप के पार्टिकल से मिलकर जो बने वो प्योर सब्सटेंस है। प्योर सब्सटेंस को दो टाइप में क्लासीफाई किया गया है, एलिमेंट्स और कंपाउंड्स। तो एलिमेंट्स क्या है और कंपाउंड्स क्या है? एलिमेंट्स क्या होता है, जो एक ही टाइप के एटम से मिलकर बना होता है वो एलिमेंट्स होता है। और कंपाउंड्स क्या होता है, जो एलिमेंट से मिलकर बना होता है वो होता है कंपाउंड।
तो जैसे कॉपर है, एलिमेंट्स का एग्जांपल हो गया हमारा copper, silver, hydrogen, oxygen etcetera. Compounds का एग्जांपल हो गया एच टू ओ, वाटर या फिर ग्लूकोज। ये सारे हमारे प्योर सब्सटेंस के अंदर आ जाते हैं। तो कंपाउंड्स क्या होता है? When elements are combined to each other then compounds are formed. Elements क्या होता है? When atoms are combined to form elements, यानी कि या फिर elements is a kind of similar kind of atoms, एक ही एटम्स से मिलकर क्या बनता है? एलिमेंट्स। अब यहाँ पे बात करते हैं मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं। तो मॉलिक्यूल्स जो होता है वो कम, अगर एटम दो मिले तो वो मॉलिक्यूल्स बनता है। जैसे हाइड्रोजन लिखा।